Registry editor. Okay guys, तो अगर आप एक नया विंडोज़ यूज़र हो तो आपको Registry editor के बारे में जानना चाहिए। ये जानना क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि अगर आप एक सेकेंड हैंड लैपटॉप खरीद रहे हो या फिर खरीदने जा रहे हो तो वहाँ पे आपके साथ स्कैम या फिर फ्रॉड हो सकता है। मतलब कैसे हो सकता है अगर आपको ये बात पता ना हो तो। बात क्या है? बात यह है कि Registry editor हमारा जो विंडोज़ का होता है वहाँ पे हमारा सारा सिस्टम का कॉन्फ़िगरेशन या फिर कह सकते हो सिस्टम का specification वहाँ पे सब कुछ स्टोर होके रहता है। सपोज एग्जांपल वहाँ पे रैम कितना एमबी का है, हमारा स्टोरेज कितना जीबी का है, ठीक है। तो ये जो गाइस रैम और स्टोरेज आप इसे चेंज कर सकते हो। मतलब क्या है, अगर मेरा रैम चार जीबी है तो मैं उसे 8 जीबी बना सकता हूँ। ये गाइस सिर्फ देखने के लिए, मतलब आपको दिखाया जाएगा कि हाँ ये 8 जीबी है, लेकिन गाइस वो Registry editor में एडिट किया हुआ है, वास्तव में उसका रैम चार जीबी होगा। तो ऐसे ही आपके साथ ऐसा स्कैम हो सकता है। जब भी आप सेकेंड हैंड लैपटॉप या फिर नया पीसी भी कभी-कभी खरीदते हो तो अगर वो ऑथेंटिकेशन नहीं है, वो अगर आपके साथ स्कैम कर सकता है। तो ये वीडियो आप आगे देखते रहे गाइस। मैं इस वीडियो में आपको ये बताऊंगा कि आप इस स्कैम से कैसे बच सकते हो और, और आपको क्या करना चाहिए। ओके गाइस, तो फाइनली हम अगर Registry editor के बारे में एक सिंपल सा वर्ड में बताऊं तो Registry editor एक ये आपका विंडोज का पूरा का पूरा डाटाबेस होता है। मतलब क्या है, मतलब आपका जितना भी ये आपका विंडोज का पूरा का पूरा ब्लूप्रिंट होता है। गाइस आपको अगर ब्लूप्रिंट के बारे में आइडिया होगा तो आपको पता होगा कि ये ब्लूप्रिंट होता क्या है। Let suppose मैं आपको एक घर बना के दे दूं और उसका एक ब्लूप्रिंट बना दूं कि देखो भाई इस इस घर के इस कोने में ये ये चीज रखा गया है और उसका एक ब्लूप्रिंट मैं आपको दे दूं। भाई आप इस ब्लूप्रिंट को देख के जान सकते हो कि इस घर का पूरा नक्शा ये है और इसको देख के आप कौन सा चीज कहाँ पे रखा हुआ है वो आप आइडेंटिफाई कर सकते हो। तो इसके सिंपल सा ये हो गया ब्लूप्रिंट। तो सिस्टम का ब्लूप्रिंट क्या है, मतलब सिस्टम में कौन सा चीज कौन सा एप्लीकेशन कहाँ इंस्टॉल हुआ है, सिस्टम में रैम कहाँ है, सिस्टम में स्टोरेज कहाँ है, रैम का कैपेसिटी कितना है, स्टोरेज का कैपेसिटी कितना है, इसको एक पूरा का पूरा सिस्टम को डाटा, मतलब सिस्टम का पूरा डाटा, सिस्टम का नाम क्या है, स्टोरेज क्या है, उसको पूरा का पूरा एक ही जगह पे मैं टेक्स्ट फॉर्मेट में, याद रखना गाइस, टेक्स्ट फॉर्मेट में मैं उसको लिख के एक मतलब उसका मैप बना के आपको एक फाइल फॉर्मेट में उसका दे दूंगा। तो उसे ही कहते हैं गाइस Registry editor. वहां पे गाइस सब कुछ हमारा रजिस्टर होके रहता है, मतलब हमारा सिस्टम का जितना भी इंफॉर्मेशन हो गया सब कुछ रजिस्टर होके रहता है। Let suppose guys system specification. अब सिस्टम specification में क्या किया जाता है, आपका सिस्टम का नेम क्या हो गया, प्रोसेसर कौन सा लगा हुआ है, सिस्टम टाइप क्या है, 32 बिट या फिर 64 बिट, आपका रैम कैपेसिटी कितना है, रोम कितना है, हार्ड ड्राइव कितना स्टोरेज ले रहा है। सेकंड में आता है सिस्टम सॉफ्टवेयर, जैसे कि बायोस हो गया, आपका ऑपरेटिंग सिस्टम कौन सा है।
और थर्ड में आता है कि प्री इंस्टॉल्ड ऐप, जैसे कि प्री इंस्टॉल्ड मतलब इसका नाम से ही पता चलता है कि पहले से ही इंस्टॉल होके आता है। विंडोज़ का कितना ऑफिशियल ऐप हो गया जो वो प्री प्री इंस्टॉल करता है, जैसे कि एम एस वर्ड हो गया, एम एस पावर पॉइंट हो गया, एक्सेल हो गया, वन ड्राइव हो गया, नोटबुक हो गया गाइस, ठीक है। और आपका इंस्टॉल्ड ऐप भी, मतलब आप विंडोज़ को खरीदने के बाद जो जो आप आपके रिक्वायर्ड अनुसार आप इंस्टॉल किया होगा, जैसे कि मैं व्हाट्सएप व्हाट्सएप को इंस्टॉल करता हूँ, मैं विजुअल स्टूडियो कोड को कोडिंग करने के लिए यूज़ करता हूँ, पाइथन इंस्टॉल किया हूँ, ठीक है, उसका भी डाटाबेस स्टोर होके रहता है कहाँ पे, Registry editor में। तो जैसे ही मैं एक ऐप को इंस्टॉल करता हूँ, एप्लीकेशन को इंस्टॉल करता हूँ मेरा विंडोज़ में, ये विंडोज़ का बाय डिफॉल्ट सेटिंग होता है कि ये उसका लोकेशन, इसका वर्जन, इसका टाइप क्या है, इसका साइज क्या है, सब कुछ चीज एक ही फाइल में लेके सेव करता है। तो ये सबके सब वो उठाता है और लेके उसको एक ही फाइल में, एक टेक्स्ट फॉर्मेट में वो लिख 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 कर उसको सेव करता है और उसको लेके रखता है Registry editor में। और सबसे लास्ट में आपका जितना भी सेंसिटिव इंफॉर्मेशन हो गया वो भी स्टोर होता है Registry editor में। तो यही था guys registry editor. I hope guys आपको Registry editor के बारे में पूरा का पूरा समझ में आ गया। तो ये कुछ नहीं, आपका सिस्टम का एक ब्लूप्रिंट होता है या फिर आप डाटाबेस कह सकते हो, जहां पे आपका सिस्टम का सब कुछ टेक्स्ट फॉर्मेट में स्टोर होके रहता है। सिंपल है गाइस। अब चलिए बात करते हैं हम Registry editor को कैसे ओपन किया जाता है। अब मैं उसके बाद आपको बताऊंगा कि हम इसके रैम को कैसे चेंज कर सकते हैं, मतलब चार जी बी है तो 8 जी बी कैसे कर सकते हैं, 8 जी बी है तो बत्तीस जी बी कैसे कर सकते हैं। तो ठीक है, मैं बताऊंगा कि आपके साथ स्कैम कैसे करते हैं और आपको बताऊंगा कि वो जो स्कैम होता है आप उसे कैसे बच सकते हैं। तो गाइस आपको इंटरनेट पे बहुत सारे चीज मिल जाएंगे, ये ये आप यहाँ से ओपन कर सकते हो, वहां से ओपन कर सकते हो, लेकिन गाइस मैं आपको सिंपल तीन तरीका बताऊंगा जो आप सिंपल वे में ओपन कर सकते हो, कोई इधर उधर का बात नहीं। आप सिंपल विंडोज बटन प्रेस करो यहाँ पे, देन उसके बाद यहाँ पे टाइप करो रजिस्ट्री। जैसे ही आप रजिस्ट्री टाइप करोगे तो आपको यहाँ पे मिल जाएगा, देन ओपन। आपको गाइस यहाँ पे परमिशन मांग सकता है, देन यस, तो आपका यहाँ पे Registry editor ओपन हो चुका है। अब सेकंड देखते हैं। सेकंड का इसे आपका विंडोज प्लस आर, देन आपको टाइप करना है R E G E D I T, then okay. आपको यहाँ पर फिर से परमिशन मांगेगा, यस, देन आपका ये ओपन हो जाएगा Registry editor. अब नेक्स्ट जो देखते हैं लास्ट हमारा सी एम डी, ठीक है, सी एम डी में भी आप ओपन कर सकते हो। तो रन डायलॉग बॉक्स ओपन करो, टाइप करो C M D, then enter hit. आप यहाँ पे सिर्फ टाइप करना है R E G I G E D I T, ठीक है, देन एंटर। तो फिर से आपको ये परमिशन मांगेगा, यस।
गाइस देखो यहाँ पे Registry editor ओपन हो चुका है। तो गाइस ये तीन प्रोसेस था। आई होप गाइस ये आपको सिंपल लगा, तो आपको यहाँ यहीं से ओपन करना चाहिए, ठीक है। तो आपको अगर वगैरह वगैरह बहुत सारे प्रोसेस मिल जाएंगे गाइस, तो आपको तो आपका वो कोई काम का चीज़ें नहीं, ठीक है। आपका बस ओपन हो जाना चाहिए, ठीक है। आप कहीं तरह से भी ओपन करो, ओपन हो जाना चाहिए। ओके गाइस, हम पहुंच गए हैं Registry editor में। मैं इसको थोड़ा जूम कर लेता हूँ। हाँ अब ये ठीक है। हाँ तो अब मैं इसको थोड़ा मैनेज कर लेता हूँ यहाँ से। हाँ अब ये ठीक है। तो मैं इसको लेफ्ट साइड में आपका जितना भी ये मेनू हो गया आपको देखने के लिए मिल जाएगा। मैं एक एक करके सबको समझा देता हूँ यहाँ पे। एच की क्लास रूट सबसे पहले ये होता है, ये क्या होता है, मैं अगर आपको यहाँ पे ले जाऊँ दिखाता हूँ आपको। हाँ अब ये क्या है, आपका जितना भी फाइल का नेम एक्सटेंशन हो गया, आपका जितना भी फाइल का एक्सटेंशन होता है ये इसको टारगेट करता है, इसको डाटाबेस संभाल के रखता है। जैसे कि आपका कॉम क्लास रजिस्ट्रेशन डाटा हो गया, जैसे कि क्लास का आईडीज आई आईडीज हो गया। उसके बाद गाइस उसके बाद गाइस अगर आप यहाँ पे इसके नीचे आओगे, इसकी करंट यूजर, मतलब ये जो करंट यूजर आपका जितना है उस सिस्टम में आपका उस यूजर का इंफॉर्मेशन ये रखता है, ठीक है। अगर आपको जानना चाहते हो यहाँ पे कैसे जाओगे, तो इसका एरो लेफ्ट साइड में देख रहे हो, यहाँ पे क्लिक करोगे तो आपको यहाँ पे जा सकते हो, ठीक है। और एरो को क्लिक करोगे तो ये क्लोज हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद इसकी लोकल मशीन, अब इस लोकल मशीन में मशीन का इंफॉर्मेशन आपको पता ही होगा, जैसे कि जो कोई भी विंडोज़ को यूज यूज कर रहा है उसके लिए बेनिफिट हो सकता है। जैसे कैसे बेनिफिट हो सकता है, जैसे कि आपका ड्राइवर्स हो गया, ड्राइवर्स के बारे में रखता है, बायोस के बारे में रहता है, प्रोग्राम के बारे में रहता है, ठीक है। आपका जितना भी विंडोज़ का सर्विसेज हो गया मशीन के, उसके बारे में ये इंफॉर्मेशन रखता है, ठीक है। अब इसकी यूजर, अब ये भी वही गाइस करंट यूजर ये भी सेम है, ठीक है। इसकी करंट कॉन्फ़िगरेशन मतलब आपका जो सिस्टम का कॉन्फ़िगरेशन होता है, कौन सा हार्डवेयर लगा हुआ है, कौन सा सिस्टम इंस्टॉल हुआ है, ठीक है। जैसे कि आपका ग्राफिक कार्ड हो गया, प्रोसेसर हो गया, ठीक है। अब यहाँ से देख सकते हो, मैनेज कर सकते हो, ठीक है। अब हम ये चार पांच को देख चुके हैं, ठीक है। अब मैं बताता हूँ गाइस यहाँ पे अब जब सेकंड हैंड लैपटॉप खरीदने जा रहे हो या फिर पीसी खरीदने जा रहे हो तो इस काम कैसे होता है, ठीक है। आप सिंपल यहाँ पे जाओ इसकी लोकल मशीन में, देन हार्डवेयर में जाओ, देन आपको डिस्क्रिप्शन यहाँ पे मिल जाएगा, देन सिस्टम, देन आपको सेंट्रल प्रोसेसर, ठीक है, यहाँ पे जाना है, देन जीरो। आप यहाँ पे अगर आप जाओगे गाइस, आपका जो सिस्टम का होता है ना प्रोसेसर, प्रोसेसर के बारे में देखा देगा आपको, सिस्टम का प्रोसेसर यहाँ पे मिल जाएगा, ठीक है। प्रोसेसर नेम आप गाइस यहाँ पे देख सकते हो 11 जनरेशन इंटेल i5, ये मेरा प्रोसेसर है, लास्ट में एस लगा हुआ है, ठीक है।
तो ये जो प्रोसेसर होता है इसको मैं आप आई फाइव को चेंज कर सकता हूँ, आई नाइन कर सकता हूँ, आई थ्री कर सकता हूँ। ये जो लास्ट में वन वन फोर जीरो जीरो लिखा है, ये एच भी लिखा है, इसे भी मैं एच करके यू कर सकता हूँ या फिर कुछ भी कर सकता हूँ। अब इलेवन जनरेशन इसे मैं ट्वेल्व भी कर सकता हूँ, ठीक है। अब अगर आप एक, एक एग्जाम्पल आपको बताऊँ तो आप देखो यहाँ पे डबल क्लिक करना, आप देखो गाइस देख सकते हो ना गाइस, ये सारे के सारे टेक्स्ट फॉर्मेट में है गाइस। देखो पर मैं गाइस कहाँ कहाँ पे भी कर्सर ले सकता हूँ, ठीक है, जहाँ मैं जा सकता हूँ वहाँ पे कर्सर ले सकता हूँ। अब कर्सर लेके अगर मैं यहाँ पे अगर आपको एक चीज़ दिखाऊं, सपोज यहाँ पे आई फाइव लिखा है, ठीक है, यहाँ पे अगर आप गौर करोगे तो आई फाइव लिखा है, तो मैं इस आई फाइव को आई थ्री कर सकता हूँ और आई नाइन भी कर सकता हूँ, ठीक है। तो गाइस इसे चेंज करने से पहले मैं आपको मेरा सिस्टम का इन्फॉर्मेशन दिखा देता हूँ, यानी कि मेरा सिस्टम का जो स्पेसिफिकेशन है या फिर आप कॉन्फ़िगरेशन कह सकते हो, उसको मैं आपको थोड़ा सा दिखा देता हूँ, ठीक है। अभी क्या है, अभी हम सेटिंग में जाएंगे तो ये देख सकते हो गाइस मेरा eleven gen Intel i core i five, ठीक है, आई फाइव है, ठीक है। अब मैं इस आई फाइव को यहाँ पे आप देख सकते हो आई फाइव को आई नाइन या फिर आई थ्री कर सकता हूँ, ठीक है। आप देख चुके हैं गाइस आई फाइव है। अब हम चेंज करेंगे, ठीक है। अब हम चेंज करेंगे इस जो आई फाइव यहाँ पे लिखा हुआ है यहाँ पे ना, तो हम इससे डिलीट करेंगे, आई नाइन कर देंगे, ठीक है। या फिर आप कुछ भी कर सकते हो, ठीक है। आई नाइन करूंगा तो यहाँ पे मैं ओके करूंगा, ठीक है, ओके। देन मैं थोड़ा सा जाके रिफ्रेश करूंगा फर्स्ट, ठीक है। मैं यहाँ पे रिफ्रेश करता हूँ। अब मैं गाइस देखो, अब यहाँ पे आई फाइव चेंज नहीं हुआ, लेकिन अगर मैं इसको क्लोज करूँ, सबसे पहले क्लोज करूँ, फिर से मैं इसको रिफ्रेश करूँ, अब मैं जाऊँ सेटिंग में, देन अबाउट में, अब गाइस देखो आई नाइन गाइस देख सकते हो ना, यहाँ पे आई नाइन चेंज हो चुका है गाइस, ठीक है। आप देख सकते हो चेंज हो चुका है आई नाइन। तो गाइस ऐसे ही मतलब आपका 11 को 12 जेन भी बना सकते हैं, इंटेल को आपका कुछ भी प्रोसेसर बना सकते हैं। अब गाइस कितने भी कोर आप एक गीगाहर्ट्ज चेंज कर सकते हैं, रैम एट जी बी को ट्वेल्व जी बी कर सकते हैं, ठीक है। मतलब ऐसे ही कुछ भी हो सकता है गाइस आपके साथ, ठीक है। अब ये था एक छोटा सा इंट्रोडक्शन। आप यहाँ पे अगर इंटरनेट में सर्च करोगे कि Registry editor हैक्स, आपको बहुत सारे चीज मिल जाएंगे कि किसे किसे क्या होता है, कब कब हम कहाँ कहाँ चेंज कर सकते हैं, ठीक है। ऐसे एक छोटा सा इन्फॉर्मेशन आई होप गाइस आपको तो इंटरनेट पे ये मिल जाएगा। आई होप अब मेरे दूसरा वीडियो बनाना नहीं जरूरत पड़ेगा, क्योंकि वैसे ही वीडियो बहुत लंबा हो रहा है। तो एक छोटा सा हिंट्स था आपको, आप चेक कर सकते हो यहाँ पे। अब बताता हूँ कि आप रियल में कैसे चेक कर सकते हो, ठीक है। अगर आपके साथ काम हुआ है, अगर आप रियल में कैसे चेक कर सकते हो, ठीक है। अब गाइस आपको सिंपल जाना है विंडोज अपडेट पे, देन आपको नीचे आना है यहाँ पे एडवांस ऑप्शन।
देन थोड़ा सा नीचे रिकवरी, देन उसके बाद आपको एडवांस सेटअप मिल जाएगा, यहाँ से आपको रीस्टार्ट करना है, ठीक है। अब मैं यहीं से आपको बता रहा हूँ कि क्या क्या करना है। अगर मैं यहाँ से रीस्टार्ट कर दिया तो मेरा पीसी रीस्टार्ट हो जाएगा और मैं आपको बता भी नहीं पाऊंगा कि क्या क्या करना है, ठीक है। तो लेट सपोज आपने रीस्टार्ट पे क्लिक किया और आपका पीसी रीस्टार्ट हो गया। अब इसके बाद रीस्टार्ट जैसे ही होगा आपको जो भी पहला स्क्रीन खुलेगा उसके सबसे पहले आपको चूज करना है ट्रबल शूट। आप जैसे ही ट्रबल शूट, अ, स-, क्लिक करोगे उसके बाद आपको एक एडवांस ऑप्शन मिल जाएगा, ठीक है। एडवांस ऑप्शन में जाओगे, उसके बाद U E F I firmware, आपको वहां जाना है। अब फर्मवेयर में जाके आपको फर्मवेयर में जाके फिर से रिस्टार्ट करना है, ठीक है। वहां पे एक रिस्टार्ट बटन मिल जाएगा, वहां पे रिस्टार्ट करो। अब जैसे ही आप गाइस रिस्टार्ट करोगे वहां पे जाके आप डायरेक्टली आप एंटर हो जाओगे आपके सिस्टम का बायोस में। अब जैसे ही बायोस में एंटर होगे तो आपको वहां पे आपका सिस्टम का जितना भी स्पेसिफिकेशन होता है वो आपको शो कर देगा। भाई इंटेल का इतना है, भाई कि इसका इतना है और आपको इतना प्रोसेसर है, रैम इतना है, ठीक है। तो आपका कितना आई फाइव है या फिर आई नाइन है वो आपको शो कर देगा, ठीक है। तो आप वहां से जाके देख सकते हो, ठीक है। तो आई होप गाइस आप समझ गए होंगे कि आपका जो स्कैम होता है वो कैसे होता है और आप इससे कैसे बच सकते हैं। तो गाइस यही था ये छोटा सा वीडियो Registry Editor के बारे में, ठीक है। आई होप गाइस आपको ये पसंद आया होगा। अगर आपको पसंद आया है तो एक लाइक कर दीजिए, और अगर Registry Editor के बारे में और भी ज़्यादा आपको जानकारी चाहिए तो मुझे नीचे कमेंट कर देना कि भाई एक सेपरेट वीडियो बना लो, तो मैं आपको दिले ज़रूर बनाऊंगा। मैं इस वीडियो को और ज़्यादा सेपरेट क्यों नहीं करना चाहता हूँ, क्योंकि वीडियो ऑलरेडी लंबा हो चुका है, ठीक है। अगर आपको एक दोबारा वीडियो चाहिए डिटेल में तो मैं फिर से एक नया वीडियो बना दूंगा, आप अगर कह दोगे तो। तो अगर आपको ये सेपरेट वीडियो भी नहीं चाहिए, अगर आप इंटरनेट में भी जाके सर्च करोगे, मतलब यूट्यूब में जाके सर्च करोगे कि, अ, मतलब पूरा ये जो Registry Editor के बारे में डिटेल्स में सर्च करोगे तो आपको बहुत सारा चीज़ मिल जाएगा गाइस Registry Editor के बारे में, ठीक है। आई होप गाइस आपको ये पूरा वीडियो समझ में आ गया होगा। तो इतना था गाइस Registry Editor के बारे में। Thank you for watching this video. फिर से मिलेंगे गाइस, टिल then bye bye.